नमस्कार, मैं डॉक्टर अतुल मिश्रा। आज हम लोग भारतीय दर्शन के आस्तिक संप्रदाय सांख्य दर्शन पर बातचीत करने जा रहे हैं। सांख्य दर्शन सबसे जितने भी आपके सिलेबस में भारतीय दार्शनिक संप्रदाय हैं, उनमें सबसे प्राचीन माना जाता है। यहाँ तक कि शंकराचार्य ने सांख्य दर्शन को प्रमुख प्रतिद्वंदी दार्शनिक संप्रदाय माना है, प्रधान मल्ल वो कहते हैं। सांख्य दर्शन का उल्लेख उपनिषदों में मिलता है, वेदों में मिलता है, गीता में भी इसका उल्लेख मिलता है, जिससे इसके दो चीज़ों के बारे में पता चलता है। पहला, एक तो यह प्राचीन संप्रदाय है, प्राचीनतम संप्रदाय है, और दूसरा ये इतना महत्वपूर्ण संप्रदाय है कि जितने भी आस्तिक संप्रदाय हैं वो अपनी व्याख्या करने के लिए सांख्य दर्शन का सहारा लेते हैं, या तो सांख्य दर्शन से कुछ सामग्री ग्रहण कर रहे हैं अथवा सांख्य दर्शन के विचारों में संशोधन करके वो अपनी बात कर रहे हैं। तो आइए हम लोग इस सांख्य दर्शन के बारे में चर्चा करते हैं। सांख्य दर्शन मुख्यतः दो चीज़ों पर आधारित है, एक है प्रकृति और दूसरा पुरुष। जैसे हम लोग जीवन में दो चीज़ों का अनुभव करते हैं। इसके जो प्रवर्तक हैं कपिल मुनि, वो बड़ा अच्छा कहते हैं, बहुत अगर उनके बातों को देखा जाए तो वो कहते हैं कि दुनिया में या सृष्टि में दो तरह के आपको गुण मिलते हैं या दो तरह के तत्वों से आपका आमना सामना होता है। पहला भौतिक और दूसरा चेतन। और इसी व्याख्या को आगे बढ़ाते कहते हैं कि संसार में दो मूल तत्व हैं, एक है पुरुष और दूसरा है प्रकृति। प्रकृति का मतलब भौतिक तत्व, जड़ तत्व है, और पुरुष का मतलब आत्मा या चेतन तत्व है, जिसे अन्य दार्शनिक संप्रदाय पुरुष आत्मा कहते हैं, सांख्य दर्शन उसे पुरुष के नाम से पुकारता है। तो आगे पूरी जो व्याख्या होने वाली है वह सांख्य दर्शन में प्रकृति और पुरुष के आधार पर होती है। इस तरह देखा जाए तो सांख्य दर्शन मुख्यतः दो तत्व स्वीकार कर रहा है। पहला प्रकृति जड़ तत्व है, दूसरा पुरुष जो चेतन तत्व है। प्रकृति भौतिक है, जड़ है, पुरुष चेतन है और जिसे हम लोग आत्मा के तौर पे समझ सकते हैं। आगे इसमें देखें थे तो अब पूरे सांख्य दर्शन में हमें जो पढ़ना है, पहले प्रकृति को हम लोग समझेंगे, प्रकृति को अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए तर्कों को देखेंगे, फिर उसके बाद आता है पुरुष, पुरुष को समझेंगे, फिर दोनों के संबंध की व्याख्या होगी और संबंध जो विकास होता है उसकी चर्चा होगी और अंत में हम लोग इसके मोक्ष को देखेंगे। यहाँ इसको हम लोग समझ सकते हैं कि सांख्य दर्शन सबसे पहले सिद्धांत आ रहा है सत्कार्यवाद। सत्कार्यवाद वह सिद्धांत है जो मानता है कि कोई भी कार्य अपने कारण में सत रहता है। बहुत सरल सा है कि हम सबको पता है कारण और कार्य। तो वो जो सिद्धांत मानता है कि कार्य अपने कारण में सत है, पहले से मौजूद है, उस सिद्धांत को सत्कार्यवाद कहा जाता है और ये सांख्य दर्शन का बेसिक सिद्धांत है। क्यों? क्योंकि ये इसी के आधार पर सांख्य दार्शनिक यह सिद्ध करते हैं कि जो प्रकृति मूल तत्व है और उसी मूल तत्व के सहारे समस्त सृष्टि संभव होती है या सृष्टि की हम लोग व्याख्या कर सकते हैं। तो बहरहाल तो ये सत्कारवाद है जहाँ से हम लोग अपने लेक्चर को आगे शुरू भी करेंगे। कार्य अपने कारण में सत रहता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि जो प्रकृति है वह किसी न किसी रूप में समस्त सृष्टि का आधार है। प्रकृति वो आधार है जिससे समस्त विश्व की या सृष्टि की व्याख्या संभव होती है। तो यहाँ पर सत्कारवाद सत्कारवाद के आधार पर प्रकृति और पुरुष दो तत्व मिले। दोनों दो तत्वों के आधार पर भाई दोनों के नेचर को उन्होंने एकदम अलग बताया है। प्रकृति जो है जड़ है, पुरुष जो है वो चेतन है। रोचक बात यह है कि उन्होंने पुरुष को निष्क्रिय कहा है, चेतन होते हुए निष्क्रिय है और प्रकृति सक्रिय है। फिर वो कहते हैं जब दोनों का संबंध होता है तो सृष्टि की व्याख्या होती है। दोनों के संबंध के आधार पर विकास संभव होता है और इस विकास का जो आधार है वो वास्तव में हमारे सामने प्रकृति के तौर पर, सृष्टि के तौर पर आता है। यहाँ पर एक छोटी सी बात फिर आगे हम लोग संक्षेप में समझेंगे कि यहाँ प्रकृति का मतलब नेचर नहीं है। प्रकृति जिस आधार पर अपने को व्यक्त करती है वह नेचर के तौर पर हमारे सामने आता है। तो इस तरह इसमें विकासवाद को हम लोग अंत में समझते हैं। और विकासवाद क्या है? जो भी पांच, जो पच्चीस तत्व के आधार पर पूरे विकास को समझाते हैं। और अंत में हम लोग इसकी मोक्ष संबंधी अवधारणा समझेंगे कि पुरुष अलग है, प्रकृति अलग है। पुरुष अपने को प्रकृति से जोड़ लेता है तो वह बंधनग्रस्त हो जाता है। इस बंधन से मुक्ति का आधार क्या है कि जिस समय पुरुष या आत्मा को इस बात का ज्ञान हो जाता है वो इस शरीर, इस प्रकृति से अलग है, उसी समय मोक्ष मिल जाता है। तो अंतिम जो इसका प्रश्न आता है, यह सांख्य की व्याख्या मोक्ष पे खत्म होती है कि मोक्ष अवस्था में जितने भी तरह के दुख हैं, उन्होंने त्रिविध दुख की व्याख्या की है, उसका समापन हो जाता है। तो इस तरह हम लोग देखेंगे जो सांख्य दर्शन, जिसको कि कपिल मुनि जी ने बहुत विस्तार से व्याख्यायित किया है। कपिल मुनि इसके प्रणेता माने जाते हैं, लेकिन आगे चलकर ईश्वर ईश्वर कृष्ण की जो सांख्य कारिका है उसमें इसका विस्तार से वर्णन मिलता है। आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जो हमारे सिलेबस में है, उसमें कपिल मुनि के सीधे ग्रंथ उपलब्ध नहीं हैं या कपिल मुनि की जो अलग अलग व्याख्याएं हैं वो पूरी तरह से उपलब्ध नहीं हैं। हाँ, ईश्वर कृष्ण की जो सांख्य कारिका है वो पर्याप्त है और उस, उसके आधार पर पूरा सांख्य दर्शन अव्यक्त होता है। कपिल मुनि अपने इस पूरे सांख्य दर्शन को समझाने के लिए अंध और पंगु का उदाहरण लेते हैं। अंध मतलब जिसको दिखाई नहीं दे रहा है और जो पंगु है जो चल नहीं सकता है। ये कहानी आपने सुनी भी होगी अलग अलग संदर्भों में। अब सवाल ये पैदा होता है उन लोगों को जंगल पार करना है तो क्या तरीका हो सकता है? अलग अलग रहेंगे तो कोई जंगल नहीं पार हो सकता है। उसका रास्ता क्या निकलता है कि जो पंगु है वो अंधे के कंधे पर बैठ जाता है और क्योंकि जो पंगु है उसको दिखाई दे रहा है, वो रास्ता बताते हुए चलता है और जो अंध, अंधा है वो उसकी रास्ते पे आगे आगे चलता चला जाता है। इस तरह दोनों मिलकर जंगल को पार कर लेते हैं। उसी तरह सांख्य दर्शन में प्रकृति और पुरुष, प्रकृति अचेतन है और पुरुष चेतन है, प्रकृति सक्रिय है, पुरुष निष्क्रिय है। ये लेकिन इस विरोधाभास के बावजूद दोनों आपस में मिलकर सृष्टि का विकास करते हैं और फिर सृष्टि के विकास के बाद जब अंतिम अवस्था में आत्मा को मोक्ष भी तभी मिलता है जब उन्हें इस बात का एहसास हो जाता है कि आत्मा इस भौतिक जगत से, इस भौतिक शरीर से अलग है। इस तरह सांख्य दर्शन बहुत सरल सा दर्शन है। प्राचीनतम दर्शन होने के कारण इसमें बहुत ज़्यादा जटिलता नहीं है। इसमें हमें मुख्यतः जो टॉपिक पढ़ना है, शुरू में सत्कारवाद पर चर्चा होती है, फिर उसके बाद आपको प्रकृति समझना है, फिर पुरुष समझना है, फिर उसके दोनों के संबंध को समझना है और फिर संबंध से कैसे विकास हो रहा है इस विकासवाद को समझाया जाता है। और अंत में हमें देखना है, जैसे कि सभी भारतीय दर्शन का लक्ष्य होता है कि हम चर्चा क्यों कर रहे हैं, हम चिंतन क्यों कर रहे हैं, ताकि हम दुख से मुक्त हो सके, दुख से निवृत्त हो सके। इसलिए सांख्य दर्शन की जो मोक्ष संबंधी अवधारणा है, जो जिसका अंतिम निष्कर्ष ये आता है कि मोक्ष प्राप्त करने के बाद आप तीन तरह के दुखों से मुक्त हो सकते हो, या कह सकते हैं कि सांख्य ने सभी तरह के दुखों को त्रिविध दुख के अंदर सम्मिलित किया है, तो मोक्ष अवस्था में तीनों तरह के दुखों की मुक्ति मिल सकती है। इस तरह सांख्य का यह मोक्ष संबंधी सिद्धांत एक तरह से सांख्य दर्शन को पूर्णता प्रदान करता है। अब हम लोग इस प्रश्न के अनुसार इन अलग-अलग टॉपिक को समझते हैं। धन्यवाद।